Poco F5 जो एक इतना ज़्यादा अच्छा बीस्ट गेमिंग फ़ोन है, इसीलिए उसके ज़्यादा इतने हाई पे मार्केट पे तो बहुत दिन वेट करने के बाद हमारे गेमर्स लोग के लिए पोको वालों ने लॉन्च कर दिया है। Poco F6 जो इन फ्यूचर बहुत जल्दी लॉन्च होने वाला है। और इसके लिए तो बंदे बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है, क्योंकि जो Poco F5 था वो बहुत ज़्यादा एक बीस्ट डिवाइस था और उधर ही लॉन्च होने वाला है Poco F6 जिसमें क्या आने वाला है Snapdragon 8 Gen 3 वाला प्रोसेसर। और इसका जो प्राइस रेंज भी रहने वाला है, आप देख कर एक शौक होने वाला हो। तो वीडियो को पूरा एंडिंग तक जरूर देखना। Poco F6 को लेकर सारे इन्फॉर्मेशन दूंगा आप लोग इस वीडियो पे। एंड मैं वीडियो को स्टार्ट करने से पहले वीडियो को एक लाइक कर दो भाई, अगर आप भी एक्साइटेड हो Poco F6 के लिए, एंड चैनल को SCBRIBE कर दो, ऐसे आप लोग को टेक्निकल न्यूज मिलते रहेंगे इन फ्यूचर भी। तो चलो अभी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम Poco X6 के लुक से स्टार्ट करते हैं। इसका जो डिजाइनिंग है लुक है, सो Poco X6 पे आप लोग को Poco F5 की तरह बहुत ही मिनिमलिस्टिक एक नेचुरल सा लुक देखने को मिलेगा, जो बाहर से मेटलिक लगता है और बहुत ज़्यादा क्लासिक लुक देता है। इसके कैमरा वैसे बिग बिग है रियलमी की तरह से, और इस पर भी ऐसा रिंग लाइट सा एक आप लोग को फ्लैश लाइट मिलेगा जो आप लोगों को वीवो के फोन पे ऐसे में देखने के लिए मिलता है। तो लुक की बात करूँ तो लुक बहुत ज़्यादा क्लासिक इधर देखने के लिए मिलेगा। बाकी हम लोगों को डिस्प्ले पे आए इस फोन के, तो इस फोन पे आप लोग जो डिस्प्ले देखने को मिलता है 6.67 इंच का डिस्प्ले मिलता है और इसका जो पीक ब्राइटनेस है 2400 निट्स का पीक ब्राइटनेस है, जो आपके डिस्प्ले को काफी ज्यादा ब्राइटर साइड देगा। आप लोग आउटडोर यूज करो, आप लोग कोई कंटेंट कंज्यूम करो, आप लोग को काफी हद तक ब्राइटर स्क्रीन देखने को मिलेगा, जो बहुत ही सही लगता है भाई। ब्राइटनेस पर आप लोग को कोई प्रॉब्लम नहीं देखने मिलेगा। स्क्रीन के रिफ्रेश रेट की अगर बात करें तो मतलब स्क्रीन कितना ज़्यादा स्मूथ होगा, F P S one forty four hertz का डिस्प्ले एफ पी एस देखने को मिलेगा। मतलब डिस्प्ले तो काफी स्मूथ साइड रहेगा 144 हर्ट्ज का, और उसके साथ आप लोगों को गोरिल्ला ग्लास का प्रोटेक्शन भी देखने को मिलेगा, तो काफी सही एक पैकेज आता है इसके साथ। हम लोग अगर बैटरी के बारे में बात करें तो 5500 एम एच का बैटरी आप लोग इस फोन पे देखने को मिलता है। उसके साथ 90 वाट का चार्जर, तो बैटरी भी बिल्कुल फर्स्ट क्लास एंड चार्जिंग भी 90 वाट का चार्जर मिल रहा है, जो काफी सही है भाई। और ये सब आपको जो मिल रहा है 25 से 23,000 के प्राइस रेंज के अंदर लॉन्च करने की कोशिश करेंगे ये लोग इस फोन को, because भाई ये जो प्राइस रेंज है ना, इस प्राइस रेंज पे बहुत ज़्यादा जो ऑडियंस लोग हैं वो कैप्चर हो जाते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग इसी प्राइस रेंज के फ़ोन बाय करना पसंद करते हैं। तो भाई इसी प्राइस रेंज के अंदर लोग लॉन्च करने की कोशिश करेंगे। I hope and card offer लगा के आप लोगों को 25,000 के अंदर देखने के लिए मिल जाए। तो आप लोग को इस फोन पे जो कैमरे मिलेगा वो आपको नंबर वाइज बैक कैमरा मिलेगा 50 एमबी का एंड वाइड कैमरा मिलेगा 8 एमबी का। एंड जो फ्रंट कैमरा उसके साथ मिलेगा 20 एमबी का आप लोग को फ्रंट कैमरा मिलेगा, जो काफी हद तक एक सही फोटो ले लेता है। वैसे भी ये फोन फोटो मतलब कैमरे पे फोकस फोन नहीं है, ये बेसिकली परफॉर्मेंस पे फोकस फोन है, क्योंकि प्रोसेसर देखो ना, फिर भी आप लोगों को कैमरा ठीक ठाक सा इस पर मिल ही जाता है। अभी हम लोग इस फोन के प्रोसेसर पे आ जाए, इस फोन पे क्या प्रोसेसर है, क्या फीचर्स है, मतलब जो गेमिंग के लिए जो चीज़ इंपॉर्टेंट है, gaming and high end performance, उसके लिए क्या क्या दिया हुआ है। तो इस फोन पर आप लोगों को जो प्रोसेसर मिलेगा Snapdragon 8 Gen 3 वाला प्रोसेसर मिलेगा, जो बस अभी उन फोन में देखने को मिलता है जो बहुत ज़्यादा हाई प्राइस होते हैं, 40,000 50,000 के फोन पे मिलता है। बट इस पर आप लोगों को Snapdragon 8 Gen 3 मिलता है, जो आप लोगों को एंटूटू स्कोर निकाल के देगा। इस फोन पे 1.4 मिलियन का एंटूटू स्कोर, जो काफी ज्यादा है भाई। उसके साथ आप लोगों को जो इस पे स्टोरेज टाइप देखने मिलेगा, स्टोरेज कितना फास्ट है, U F S four point O storage type देखने मिलेगा, तो स्टोरेज तो काफी फास्ट भी मिलेगा। इसका जो परफॉर्मेंस है वो बहुत ज़्यादा बीस्ट रहने वाला है गेमिंग में, क्योंकि भाई Snapdragon 8 Gen 3 है। BGMI सेटिंग आप लोग को जो मिलेगा स्मूथ प्लस एक्सट्रीम मिलेगा, एच डी आर प्लस एक्सट्रीम मिलेगा। अभी 90 प्लस की बात करें तो रिसेंटली इस फोन में 90 प्लस अभी आया नहीं है, आई होप अपडेट के बाद आ जाए, क्योंकि इस प्रोसेसर के अंदर ये एफ पी एस वाला फोन वन फोर्टी फोर हर्ट्ज वाला फोन 90 एफ पी एस तो मिलना ही चाहिए भाई, तो 90 एफ पी एस जल्दी आने वाला है। बट इसमें जो एक वो है, इसका जो डिसएडवांटेज है, जो आई थिंक इस फोन को थोड़ा स्टेबल करने की जरूरत है, वो है इसका हीटिंग प्रॉब्लम। इस प्रोसेसर की वजह से फोन इतना ज़्यादा हीट होता है ना, मतलब आप लोग फील कर पाओगे फोन को पकड़ के कि ये फोन कितना ज़्यादा हीट हो रहा है। और अभी जो इंडिया का टेम्परेचर चल रहा है भाई, उस टेम्परेचर पर तो ये फोन काफ़ी ज़्यादा हीटअप हो जाता है, तो उस चीज़ को थोड़ा सही करने की ज़रूरत है। फोन काफ़ी ज़्यादा हीटअप होता है इस प्रोसेसर के अंदर। बाकी अगर गेमिंग परफॉर्मेंस के बारे में बात करो तो वो तो बिल्कुल मक्खन फर्स्ट क्लास गेमिंग परफॉर्मेंस देता है, उस पर इस फोन का कोई कंपेयर हो ही नहीं सकता भाई। और इसका प्राइस वही 25 टू 23 मिल रहा है, तो ये बहुत ज़्यादा शॉकिंग लगा मेरे को कि इस प्राइस रेंज के अंदर हम लोग को Snapdragon 8 Gen 3 मिल रहा है, वो काफ़ी सही चीज़ है। एंड अभी जो रिसेंट टाइम में फोन लॉन्च होने वाले हैं, मतलब इन फ्यूचर, उस पर भी ये प्रोसेसर ही देखने को मिलेगा, ये प्रोसेसर यूज होने वाला है, तो आप लोग रेडी हो जाओ इस प्रोसेसर के लिए। बहुत सारे ब्रांड अभी इस प्रोसेसर को यूज करने वाले हैं, ये काफ़ी पावरफुल प्रोसेसर है ये। बाकी इस पर I P sixty eight मिलता है, तो वाटर रेजिस्टेंट डस्ट रेजिस्टेंट आप लोगों को मिल जाएगा। और वाटर टच अभी बहुत सारे फोन पे दिया जा रहा है, मतलब फोन पे अगर पानी के छींटे बीटे लग जाए उसके बाद भी फोन टच होगा, टचिंग में कोई इशू नहीं आएगा। बाकी इसका जो हम लोग को ओएस देखने को मिलेगा एंड्रॉइड वर्जन 14 मिलेगा, तो रिसेंट टाइम पे एंड्रॉइड वर्जन अपडेट हो रखा है। बाकी अगर इसके अपडेट पॉलिसी के बारे में बात करें तो वो अभी तक कंफर्म होके नहीं आया कि इसका कितने साल तक अपडेट आएगा। तो इसका आप लोगों को उसके लिए एक डिटेल वीडियो चाहिए कि इसका गेमिंग परफॉर्मेंस क्या होगा एंड गेमिंग में कैसा कैसा दे रहा है एफपीएस, उसके लिए आप लोग COMMENT करना, मैं इसके gaming full gaming dedicated video लाऊंगा कि BGMI में कहाँ लैग करेगा, कहाँ सही चलेगा, उसके लिए एक डेडिकेटेड वीडियो आ जाएगा चैनल पे, तो COMMENT करना मत भूलना। अभी अगर हम लोग कंक्लूजन पे आए तो ये फोन आप लोग को इंडिया में Poco F6 नाम से देखने को मिल सकता है या फिर Redmi Turbo 3 के नाम से भी देखने को मिल सकता है, तो दोनों में कोई इशू नहीं है। परफॉर्मेंस इसका बीस्ट रहेगा, आप लोग को Snapdragon 8 Gen 3 मिलेगा अंडर 25,000। बाकी इसमें हीटिंग इशू है, इस चीज़ को ये लोग जब इंडियन वर्जन में लॉन्च करेंगे देखते हैं उसमें फिक्स्ड होता है कि नहीं या फिर उसमें क्या क्या चेंजेस होता है, उसके लिए मैं एक अलग वीडियो लाऊंगा कि इंडियन वर्जन में क्या क्या डिफरेंस है इस फोन पे। बाकी ये जो अभी प्रोसेसर यूज किया जा रहा है Snapdragon 8 Gen 3, ये हम लोग को सबसे फर्स्ट इस फोन पे देखने को मिल सकता है या फिर iQOO का iQOO टर्बो लॉन्च होगा उस पर देखने के लिए मिल सकता है। अभी देखते हैं कौन सा सबसे पहला लॉन्च होता है। तो टर्बो का क्या सीन है, हर फोन पे ये टर्बो टर्बो यूज हो रहा है, अभी देखते हैं भाई, पता चलेगा इन फ्यूचर कि कौन सा फोन सबसे फर्स्ट लॉन्च होता है। तो फोन तो सही रहेगा, बाकी बस नाम चेंज होकर इंडिया में लॉन्च हो सकता है। अभी देखते हैं क्या सिनेरियो रहेगा। बाकी फोन तो बिल्कुल ही मस्त है। आप लोगों को कुछ भी क्वेश्चन हो इस फोन के बारे में तो COMMENT में जरूर बताना, मैं आप लोगों को आंसर दे दूंगा, क्योंकि भाई फोन तो इस पे काफी यूनिक एंड इस प्राइस रेंज पे ये वाला प्रोसेसर मिल रहा है ना, ये सबसे ज़्यादा एपिक चीज़ है, मतलब बिल्कुल वाव फैक्टर है। मैं तो बिल्कुल सरप्राइज हो गया इस प्राइस रेंज पे ये प्रोसेसर देखने के बाद। तो भाई ये वीडियो तो इतने तक ही था। आप लोगों को कुछ भी क्वेश्चन तो COMMENT करना मत भूलना, वीडियो को एक लाइक कर देना, थोड़ा सा सपोर्ट के लिए एक्साइटेड हो तो COMMENT में बता दो कितने एक्साइटेड हो एंड आप बाय करने वाले हो कि नहीं। एंड चैनल को SUBSCRIBE कर दो इसी फोन के या फिर बाकी टेक्निकल सारे फोन के अपडेट के बारे में, तो SUBSCRIBE करना मत भूलना। फाइव के के बहुत ज़्यादा क्लोज है हम लोग, फाइव के कंप्लीट करवा दो। चलो मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के लिए, बाय बाय गाइस।